Very good morning to all of you. Fever is not our enemy, it is our friend. जी हाँ, बुखार हमारा शत्रु नहीं है, हमारा मित्र है। याद रखिए, हमारे शरीर के विकारों को हमारे भीतर आए हुए वायरस इत्यादि विजातीय द्रव्यों का नाश करने के लिए, उनको जलाकर समाप्त करने के लिए हमारी जीवनी शक्ति हमारे शरीर का तापमान बढ़ा देती है। तो ये जो है हमारे जीवनी की, हमारी वाइटैलिटी की, हमारी प्राण ऊर्जा शक्ति की जो है एक सफल चेष्टा है हमारे शरीर को स्वच्छ निर्मल करके स्वस्थ करने की। याद रखिए, जब हमारा शरीर, हमारी वाइटैलिटी, हमारी जीवनी शक्ति हमारे शरीर का जो तापमान बढ़ाती है, जो हमें स्वस्थता प्रदान करने का ही एक प्रयास है हमारी दिव्यता का, तो उस समय बहुत सारी जीवनी शक्ति लगती है शरीर का तापमान बढ़ाने के लिए। और याद रखिए, ये जो बुखार है बाहर से नहीं आता, ये हमारी भीतरी जो है जीवनी शक्ति एक प्रोटेक्टिव मैकेनिज्म हमें स्वस्थ रखने के लिए कर रही है। और ये जब बुखार आता है तो क्लियर इंडिकेशन इसके जो सिम्टम होते हैं, थकावट होती है, मुंह का स्वाद चला जाता है और सांस लेने में दिक्कत होती है। तो ये सब चीजें जो है इंडिकेट करती हैं कि अब हमें खाने पीने की, भोजन की या मूवमेंट की या श्रम की आवश्यकता नहीं है। बॉडी ये संकेत कर रही है कि इस समय रेस्ट की आवश्यकता है। और जब ये जीवनी शक्ति अपना कार्य अपने भीतर से सारे विकारों को जलाकर नाश कर देती है, तो स्वतः धीरे धीरे से हमारा FEVER हमारा तीन दिन में वो डाउन आ जाता है और फिर से हमारा जो मुंह का स्वाद है, हमारे शरीर की थकावट है, धीरे धीरे हमारी जो है वो सामान्य स्थिति आने लगती है। जब हम अज्ञानतावश FEVER आते ही उसको हम जिसे कहते हैं कम करने के प्रयासों में जुट जाते हैं, घबरा जाते हैं, डर जाते हैं कि अरे बुखार हो गया, अब हमें तुरंत ही पैरासिटामोल या दवाई लेनी पड़ेगी। तो जब हम इस प्राकृतिक दिव्यता के जो चलते हमारा जो स्वच्छता अभियान शुरू हुआ है उसमें हम व्यवधान पैदा कर देते हैं और उससे जो है सप्रेशन हो जाता है इस प्राकृतिक प्रक्रिया का, जो हमें स्वच्छ निर्मल करके निरोगी करने की कोशिश कर रही है, चेष्टा कर रही है। और वो सप्रेशन जो है, वहीं पर आपने बीमारी की जो है रोग को, बुखार को कम करने की दवाई खाई तो बुखार कम हो गया, लेकिन आपकी ये जो प्रक्रिया है शरीर को स्वच्छ करने की, वो वहीं पर सप्रेस हो गई और आगे चलकर सालों साल बाद जो है ये क्रॉनिक डिसीज के रूप में जो विकार निकलना चाहिए था वो जो है निकल नहीं पाता और आगे चलकर वो एक क्रॉनिक डिसीज, एक दीर्घ या जीर्ण रोग के रूप में परिवर्तित हो जाती है। इसी प्रकार से कभी भी जो है आ, क्या कहते हैं, जैसे अब आपको मैं बताती हूँ कि जब हमें बुखार नहीं आया है शुरुआती टाइम पर, जैसे हमें लग रहा है कि हमारे को जुकाम हो गया है, खांसी हो रही है, सोर थ्रोट है, सांस में दिक्कत हो रही है और जिसे कहते हैं बॉडी में थकावट है, हरारत सी लग रही है, लग रहा है कि तबीयत खराब होने वाली है या लग रहा है कि ठंड का झोंका हमें लग गया है, अब लगता है तबीयत खराब हो रही है, ठंड लग जाएगी, तो तुरंत हमें जो पहला प्रयास करना है वो करना है हमें हॉट फुट बाथ। ये यदि हम कर लेते हैं, एडमिन से मैं कहूंगी कि अगर हॉट फुट बाथ का चित्र हम शेयर कर सकते हैं तो प्लीज करें। पहले भी मैं बता चुकी हूं कि हॉट फुट बाथ में याद रखिए ये अभी रोग का आवेग आया नहीं है, अभी बुखार हुआ नहीं है, लेकिन आपको एक आभास सा हो रहा है कि मुझे सर्दी, जुकाम, खांसी या मुझे जो है बदन टूटा टूटा, थकावट लग रही है, लग रहा है कि तबीयत खराब होने वाली है, बुखार चढ़ने वाला है, तो उस समय पे आपको हॉट फुट बाथ तुरंत ले लेना है, ताकि जो आने वाला जो रोग से आपका शरीर आक्रांत होने वाला है वो वहीं कट जाएगा उसका प्रभाव, और आपको आगे रोग नहीं होगा। हॉट फुट बाथ यानी कि गर्म पाद स्नान, उसमें हमें क्या करना होता है, हम जो है सबसे पहले एक दो ग्लास पानी सादा पीते हैं और फिर जो है बहुत तेज गर्म, जी हाँ, जितना सहनीय गर्म तेज पानी में आप पैर डालकर घुटनों तक बैठ सकते हैं उतना ही फायदा होगा। और साथ में सिर पर हमें गीला टॉवल रखना है सादे पानी में निचोड़कर, और ऊपर हमारा कंबल से इस तरह से कवर होनी चाहिए बॉडी, ताकि हमारा पूरा शरीर, पूरी बाल्टी जिसमें गर्म पानी है वो पूरी की पूरी जो है कंबल के भीतर आ जाए। याद रखिए कोई भी प्रयोग करते समय एसी, फैन इत्यादि नहीं चलना चाहिए, सामान्य रूम का टेम्परेचर होना चाहिए। और इस प्रयोग का जो अवधि है वो है बीस मिनट। दस मिनट में आप देखेंगे कि ये हमारा जो पानी है जिसमें हमने पैर डाल रखे हैं वो थोड़ा उसका तापमान जो है वो थोड़ा ठंडा हो जाएगा। तो उस समय उस पानी में से थोड़ा सा पानी निकाल कर उसमें और तेज गर्म पानी डाल देना है। इसका कारण ये है कि वो जो गर्माहट है, तेज गर्म प्रभाव जो हमें चाहिए, जो हमारे शरीर से पसीना निकाल कर विकार को बाहर करेगा, तो वो गर्म पूरा होना चाहिए उतने ट्वेंटी मिनट्स तक। ये 20 मिनट के करने के बाद जो सबल व्यक्ति हैं, जो कि ज़्यादा कमज़ोर नहीं है, वो तो स्नान कर लें, सीधा सादे पानी से सर से नहा लें। और जो दुर्बल हैं वो केवल पैरों पे पानी डाल के और अपने पूरे शरीर पर वेट टॉवल से, जिसे कहते हैं वाइप ऑफ कर ले अपना पूरा शरीर, यानी कि गर्म पानी से निकाल कर पैरों पर सादा पानी अवश्य डालें सामान्य करके, और वेट टॉवल से पूरे शरीर को पहुंच, इस तरह से पहुंच ले। तो आने वाला जो बुखार है वो उससे आप बच जाएंगे। और इसके बहुत सारे जो है अन्य भी जो फायदे हैं, जैसे कि जिन लोगों को रात को नींद नहीं आती, अनिद्रा की समस्या है, वो रात को ये प्रयोग करके सोए। और याद रखिए, कोई भी प्रयोग आपने करना है तो वो अगर हल्का नाश्ता किया तो उसके एक घंटे बाद, और अगर आपने प्रॉपर मील खाया है, भोजन किया है, तो उसके जो है तीन घंटे बाद करना चाहिए। इस तरह से जो है आपका ये 20 मिनट्स का जो प्रक्रिया है, इसके बाद आपको नींद बहुत अच्छी आएगी। और साथ-साथ जिनका हाई बीपी है उनका जो ब्लड प्रेशर है वो भी सामान्य होगा, और बहुत सारे हमारे शरीर के जो विकार हैं पसीने के थ्रू बाहर जाएंगे, और कफ, कोल्ड, चेस्ट कंजेशन, इन सभी में बहुत लाभ होगा। अब ये तो हमने अपने आप का बुखार या बीमारी आने से पहले प्रिवेंटिव मेजर किया। अब मान लीजिए कि आपको जो है बुखार आ गया, बुखार होने की स्थिति में आपको अगर FEVER का करेक्ट वे में मैनेजमेंट करना नहीं आया, और यदि आप जो के दवाइयाँ इत्यादियों से बहुत ज़्यादा मेडिसिन इत्यादि प्रयोग करते हैं, तो जो बुखार आपका प्राकृतिक तरीके से तीन दिन में चले जाने वाला था, अब उसको जो है सात दिन, दस दिन, पंद्रह दिन लग सकते हैं आपको रिकवर होने में। तो बुखार की अवस्था में आपको क्या करना है? बुखार की अवस्था में जो सिंपल रूल है, रेस्ट पहला रूल, फास्ट एंड रिलैक्स। जी हाँ, मेंटली रिलैक्स, यानी कि रेस्ट, आपको कोई फिजिकल श्रम नहीं करना है, आपको तुरंत आराम करना है। और उसके बाद फिजियोलॉजिकल रेस्ट, फिजियोलॉजिकल रेस्ट आप करेंगे फास्टिंग करके। जैसे ही बुखार होता है तुरंत आप भोजन का त्याग करेंगे और आप जो है नींबू पानी या लिक्विड डाइट पर आ जाएंगे, थोड़ा थोड़ा सा कुछ कुछ अंतराल में, और पानी और लिक्विड, सिट्रस फ्रूट जूसेस, नारियल पानी और ये सब जो है आप जो है पहले दिन आपका डाइट होना चाहिए। सेकंड डे पर आपको जो है सिट्रस फ्रूट जूस में, जिसे कहते हैं कि आप नींबू पानी पीजिए, नारियल पानी चार पांच गिलास पीजिए और नींबू सन, ये संतरा, मौसमी इत्यादि का जूस पीजिए, पाइनएप्पल का, किसी भी प्रकार का जूस जो है आपको एक ग्लास दस मिनट लगाकर सिप सिप करके जो है आपको वो पीना है। इससे क्या होगा, जो आपकी जीवनी शक्ति, जो वाइटैलिटी, जो आपकी हीलिंग में लगी हुई है, यदि आप भोजन करते हैं तो वो शक्ति डाइवर्ट हो जाती है, आपकी जीवनी शक्ति, आपकी वाइटैलिटी उस भोजन को पचाने में ऊर्जा जो है उसका हास होना शुरू हो जाता है, तो हीलिंग जो है वो नहीं हो पाती। और इस अवस्था में जबकि आपकी जीवनी शक्ति भी थोड़ी सी जो है बुखार टेम्परेचर रेस करने में और हीलिंग में लगी हुई है, तो वो ना तो पूरी तरह से आपका भोजन पचा के उसका आपको लाभ मिल पाएगा और ना ही आपकी जो जीवनी शक्ति बुखार को पैदा करके आपके विकार निकालने का प्रयास कर रही है वो भी पूरी तरह से नहीं हो पाएगा। तो तुरंत हमें क्या करना है, इस जीवनी शक्ति, वाइटैलिटी, लाइफ फोर्स की प्रक्रिया को सपोर्ट करना है फास्टिंग करके, आपको लिक्विड डाइट करके। और फिर उसके बाद सेकंड डे आप थोड़ा खीरे, टमाटर इत्यादि सैलेड वगैरह खा सकते हैं, लेकिन जूसेस आप बरकरार रखिए, नारियल पानी आप पीते रहिए। और तीसरे दिन तक जो है आपका बुखार काफी संभल जाएगा, 102 से 101, 100 पर टिक जाएगा। तो आपको बहुत जल्दबाजी नहीं करनी है कि अरे मेरा टेम्परेचर डाउन क्यों नहीं आ रहा, डाउन क्यों नहीं आ रहा। इस घबराहट में, इस फियर में लोग क्या करते हैं कि दवाई खानी शुरू कर देते हैं, जो कि सही होने की प्रक्रिया को और प्रोलॉन्ग कर देता है। और वाइटैलिटी की जो प्रक्रिया है, जो हमारी हीलिंग में लगी हुई है, हमारे शरीर को स्वच्छ करने में लगी हुई है, उसके रास्ते में अड़चन हो जाती है। इस प्रकार से मेंटल रेस्ट, यानी कि आपको माइंड से रिलैक्स होना है, आपको ये सोचना है कि ये जो FEVER है ये अपना आ, हमारी जो प्रकृति की एक प्रक्रिया है, it's a beautiful process to maintain the homeostasis of our body. ये हमारे शरीर का जो डायनेमिक इक्विलिब्रियम है उसको होम्योस्टेसिस बोलते हैं, क्योंकि हमारे शरीर एक केमिकल फैक्ट्री की तरह निरंतर ग्लैंड जो है सिक्रीशन कर रहे हैं, ब्लड सर्कुलेट हो रहा है, वाइटल फ्लूइड्स अपना काम कर रहे हैं, तो ये एक डायनेमिक इक्विलिब्रियम का नाम है होम्योस्टेसिस। और जो FEVER है ये एक ब्यूटीफुल प्रोसेस है हमारी जीवनी शक्ति की। इस होम्योस्टेसिस को, इस संतुलन को हमारे भीतर जो है स्वच्छता लाकर स्वस्थ करने की एक प्रक्रिया है। अब आपने भोजन का देखा कि किस प्रकार से आप जो है इस दौरान आप किशमिश का पानी पी सकते हैं। जिन लोगों को जैसे बुखार में कमजोरी बहुत लग रही है, पंद्रह बीस किशमिश भिगो के उसका पानी पिए, या फिर दूध एक कप उसको नींबू डाल के फाड़ के जो उसका पानी होता है वो करे। यानी कि कहने का मतलब है ये सारे के सारे जो मैं जूस, नींबू पानी, नारियल पानी, किशमिश का पानी हर तीन दो घंटे में आप दे सकते हैं ताकि हाइड्रेशन रहे, कमजोरी ना रहे, और ये सारी चीजों में आपकी जीवनी शक्ति बिल्कुल खर्च नहीं होगी, क्योंकि ये सुपाच्य है, जल्दी हमारे शरीर में ऊर्जा दे देंगे। तो हमारी सारी की सारी जो वाइटैलिटी है, जो जीवनी शक्ति है, वो हमारी हीलिंग में लगेगी और तीन दिन में आप देखेंगे कि आपका बुखार धीरे धीरे जो है डाउन आ जाएगा। लेकिन याद रखिए कि बुखार, ड्यूरिंग द बुखार जिसे कहते हैं, आपको एक चीज और करनी है कि आप वेट टॉवल का जो बैंडेज है वो आप अपने पेट पे और माथे आंखों पर लगाइए। ये इसको टॉवल को दो तीन तह बनाकर वेट बैंडेज जिसे कहते हैं उसको पानी में भिगो के निचोड़ कर आप पेट पे रखिए और इसको लगातार दस मिनट तक करें, दिन में दो तीन बार कर सकते हैं। FEVER अगर काफी तेज है तो उसमें हमें जो है आ, सिर को गीला करके और पूरी बॉडी को गीले टॉवल से भी पोंछ सकते हैं। उस तरह से हम अपने शरीर के ताप को धीरे धीरे, याद रखिए जो भी पानी भिगोने के लिए लेना है वो हमें बर्फ का पानी नहीं लेना, सादा पानी लेना है, क्योंकि हमें ड्रास्टिकली टेम्परेचर को डाउन नहीं लाना है। प्रकृति को अपने धीरे धीरे जब प्रकृति पूरे विकार निकाल देगी, अपना कार्य समाप्त कर लेगी, उसका जो है स्वच्छता अभियान पूरा हो जाएगा, तो वो धीरे धीरे टेम्परेचर आपका स्वतः ही सामान्य हो जाएगा। आप बस कोल्ड बैंडेज, और अगर टेम्परेचर ज्यादा है, एक सौ दो तीन से है, तीन तक चला गया है, तो आप सिर को गीला करेंगे, पूरी बॉडी को वाइप ऑफ करेंगे और रेस्ट करेंगे।
इस तरह से आप जो है अपने बुखार को अगर अवेयरनेस होगी, आप समझेंगे कि ये आपके लिए मदद के लिए आया है, आपका बुखार, आपको उसको जल्दी से दूर करने के लिए मेडिसिन इत्यादि का सहारा नहीं लेना है। तो इस प्रकार से आप जो है लपेट बांध सकते हैं पेट की। और याद रखिए, बुखार की स्थिति में जब हम लपेट बांधते हैं तो वो 15-15 मिनट में आपको बदलनी पड़ेगी, क्योंकि वो भीतर की जो वेट छात, जैसे कि हमारी कॉटन की पट्टी होती है, वो शरीर की गर्माहट से सूखती जाएगी, तो उसको हमें जल्दी जल्दी बदलना होगा। तो इन प्रयोगों द्वारा और बिल्कुल मानसिक शांति से, ये कोई अनहोनी बात नहीं है और ये कोई डरने की बात नहीं है। तो प्रकृति के इस अभियान का सहयोग करके हमें जो है स्वस्थ होना है और आप स्वस्थ हो जाएंगे। और अगर आप उसकी प्रक्रिया में अड़चन डालेंगे अत्यधिक भोजन करके, और ये मत सोचिए कभी भी कि अगर हम भोजन नहीं करेंगे तो हमारे भीतर कमजोरी आ जाएगी। हाँ, बुखार के दौरान कमजोरी आती है, लेकिन वो बुखार के वेग के कारण आती है, भोजन न करने की वजह से नहीं। अब देखिए ना, आपका मुंह का स्वाद चला जाता है, आपके खाने की इच्छा नहीं होती, आपको थकावट महसूस होती है, आप उठ बैठ नहीं सकते। तो ये प्रकृति की इंडिकेशन है, संकेत है कि अब आपको आराम करना है, मूवमेंट नहीं करनी है, श्रम नहीं करना है, अब आपको कुछ खाना पीना नहीं है, भोजन का त्याग करना है, आपको केवल लिक्विड डाइट लेनी है। तो ये प्रकृति हमें संकेत दे रही है। So we need to listen to our body and our vitality. जो साइंस एंड सिम्टम्स हमारी प्रकृति हमें दे रही है उसको समझना है, उसका पालन करना है, उसका सहयोग करना है। तो इस तरह से हमें ना तो बुखार के दौरान कमजोरी होगी, जिस तरह के मैंने आपको थोड़ी थोड़ी देर बाद जो जो पेय लेने हैं वो आपको बताए हैं, और ना आपको बहुत ज्यादा कमजोरी होगी, ना तकलीफ होगी। जो बेचैनी होती है, घबराहट होती है, उसमें आप वेट टॉवल और जैसे आंखों पे मैंने कहा, तो इस तरह से जो है आप अपना बहुत अच्छे से FEVER को मैनेज कर सकते हैं ताकि वो क्रॉनिक रूप धारण ना करे। जो तीन दिन में आपको स्वस्थ करने, तीन से पांच दिन में, वो दस पंद्रह दिन ले लेगा अगर आपने उसका मिसमैनेजमेंट किया, भोजन खा लिया, दवाइयां बहुत अधिक खा ली, तो उससे जो है वो और भी ज्यादा प्रोलॉन्ग हो जाएगी प्रक्रिया। तो इसी इन्हीं शब्दों के साथ जो है आज का सेशन मैं FEVER के बारे में अपने मन से स्ट्रेस, अपने मन से चिंता और भय, ये जो भय है जो फियर है कि अरे मुझे बुखार हो गया अब क्या होगा, ये फियर आपकी इम्यूनिटी को लो करेगा। आप निश्चिंत रहिए, आपके भीतर जो ईश्वर बैठा है, आपके भीतर जो एक डॉक्टर बैठा है, वो सब जानता है उसे क्या करना है, वो FEVER किस लिए रेज किया है, तो इसीलिए आप जो है उसका सहयोग करें। जी हाँ, आ, सुनील बंसाली जी पूछना चाहते हैं प्रश्न। जी सर पूछिए। जी सुनील बंसाली जी सुन पा रहे हैं? उन्होंने हाथ खड़ा किया है।
Good morning madam.
धीरेन्द्र आप थोड़ी ही जरा देखिए, ये इनका वीडियो भी नहीं देख पा रही मैं। सुनील बंसाली जी अगर मुझसे सुन पा रहे हैं।
Good morning madam.
Good morning sir, how are you? Good to see you.
Very fine, very fine. I am also regular attendee of this session.
Fantastic, very good sir, wonderful.
अरे मैम, ये स्टीम लेने का कोई एक और तरीका बताइए ना, क्या स्टीम, जैसे आज के time is very common steam, तो क्या क्या सही विधि क्या है स्टीम लेने की?
स्टीम लेने में देखिए कि अगर आपके पास वो जो स्टीमर है जो फेस वाला लेते हैं तो उससे ले लीजिए। उससे पहले थोड़ी बार नाक से इनहेल करिए, फिर मुंह से मुंह खोल के भाप को अंदर जाने दीजिए। और अभी इस समय जो है स्टीम के पानी में कुछ डालने की आवश्यकता नहीं है, केवल वाटर से आप कर लीजिए, उससे काम हो जाएगा। दूसरा ये है कि जब स्टीमर नहीं है तो हाँ, ड्यूरेशन तो आप जिस ड्यूरेशन जस्ट फाइव मिनट्स आप लेंगे कॉन्टिन्यूसली तो आपका काम हो जाएगा।
ड्यूरेशन ड्यूरेशन।
आ, उसके बाद थोड़े गैप के बाद दिन में जैसे दो।